Welcome to our channel. आज हम देखने वाले हैं 1000 best static GK for railway group D. ये पार्ट टू है। पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके साथ साथ और एक इंपॉर्टेंट बात बता दें, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपका गोल है कि आपको रेलवे में नौकरी लेना है। इसी तरह हमारा भी गोल है कि हमें इस चैनल में वन मिलियन सब्सक्राइबर पूरा करना है इस साल के एंड तक। किस तरह आप अपने गोल तक पहुंच सकते हैं इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे, बहुत ज़्यादा आपको वीडियो प्रोवाइड करेंगे। इसके साथ साथ आप भी हमें मदद कर सकते हैं हमें अपना गोल तक पहुंचने के लिए। आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लें, क्योंकि वन मिलियन सब्सक्राइबर पूरा करना है इसलिए बहुत ज़्यादा मेहनत हमें भी करना पड़ेगा। तो इसके लिए जो है बहुत ज़्यादा वीडियोस आपके लिए अब रेगुलरली हम अपलोड करने वाले हैं। तो हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लें। इस तरह हम एक दूसरे को मदद कर, कर सकते हैं एक दूसरे के गोल तक पहुंचने के लिए। चलिए फाइनली इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Sweet revolution is related to, तो देखिए यहाँ पे आपको हिंट मिल ही जा रहा है, जब स्वीट रिवोल्यूशन लिखा गया है तो ऑप्शन आपको एक बार देखना है, तो प्रोडक्शन ऑफ हनी से ये रिलेटेड है। तो कलर रिवोल्यूशन भी ये सारे देख के जाना, यहाँ से सवाल बनता है। और यहाँ पे जितने सारे हम क्वेश्चन देखेंगे सब ऑलरेडी रेलवे के किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। हाल ही में दो हज़ार अठारह से लेके दो हज़ार बीस तक जो एग्जाम्स हुए हैं तो वहाँ पे इक्कीस में भी थोड़ा सा हुआ था स्टार्टिंग में एनटीपीसी का, तो वहाँ से भी कुछ क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो बहुत ज़्यादा ये आपको मदद पहुँचाने वाले हैं, आपको पता चल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं और ये क्वेश्चन रिपीट भी होंगे। The name United Nation was coined by, तो ये जो है यूनाइटेड नेशन ये नाम किनके द्वारा दिया गया था? उस समय के जो प्रेसिडेंट थे यूनाइटेड स्टेट्स का, उनके द्वारा दिया गया है, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के द्वारा जो है ये दिया गया, रूजवेल्ट के द्वारा ये दिया गया है। Which budget is known as black budget in Indian budget history, कौन से बजट को ब्लैक बजट कहा जाता है? ये क्वेश्चन तीन चार बार रिपीट हुआ है। पहले ये एसएससी जैसे एग्जाम्स में भी पूछे गए थे, तो ये क्वेश्चन फिर रेलवे में भी पूछना स्टार्ट हो गया, तो तीन चार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ध्यान रखना 1973, 1974 का बजट को जो है कहा जाता है ब्लैक बजट। 1973 फरवरी के मंथ में ये बजट आया था और एक किनके द्वारा प्रेजेंट किया गया था ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ये प्रेजेंट किया गया था यशवंत राव बी चौहान के द्वारा ये प्रेजेंट किया गया था। ब्लैक बजट क्यों कहा जाता है? क्योंकि बजट डेफिसिट बहुत ज़्यादा था, 550 करोड़ का जो है यहाँ पे बजट डेफिसिट था, जिसके वजह से जो है इसे ब्लैक बजट भी कहा जाता है। तो ये ध्यान रखना, ईयर भी पूछा जा सकता है, कब लॉन्च किया गया था ये पूछा जा सकता है। फरवरी 1973 में इसे लॉन्च किया गया था, सॉरी इसे प्रेजेंट किया गया था, लॉन्च नहीं प्रेजेंट किया गया था। किनके द्वारा प्रेजेंट किया गया था ये भी ध्यान रखना है। Cherry blossom festival is celebrated in which state, तो चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल जो है ये हर साल नवंबर के मंथ में शिलांग में जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है, मेघालय में। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना, यहाँ पे गलती बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन ऐसा ही बनता है, cherry blossom festival is celebrated in which country अगर पूछा जाए तो याद रखना जापान। अगर कंट्री पूछा जाए तो जापान। चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल कौन से कंट्री में सेलिब्रेट किया जाता है? जापान है उसका आंसर, ध्यान रखना, यहाँ पे गलती मत करना। अगर पूछा जाए कौन से स्टेट में, इंडियन स्टेट में, तो ये ध्यान रखना मेघालय में, शिलांग में इसे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल नवंबर के मंथ में। और ये चार दिन लंबा जो है फेस्टिवल होता है, फोर डे लॉन्ग ये फेस्टिवल जनरली होता है। Tenure of chief election commissioner, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है इनका टेन्योर कितना लंबा होता है? तो इनका जो टेन्योर होता है ये सिक्स ईयर्स का होता है।
तो ऑप्शन में आपको सिक्स ईयर ही मिलेगा, लेकिन कहीं भी कभी ऑप्शन में ये भी रहता है, तो ये ध्यान रखना, या सिक्स ईयर या फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स एज पहुंचने तक उनका जो है रिटायरमेंट हो जाएगा। अगर मान लीजिए उनका अपॉइंटमेंट होता है सिक्सटी थ्री ईयर्स में उनका अपॉइंटमेंट होता है, ठीक है, उनका उम्र हो रहा है सिक्सटी थ्री ईयर्स, तो सिक्सटी फाइव में उनको रिटायरमेंट लेना पड़ेगा, क्योंकि सिक्सटी फाइव ईयर्स में रिटायरमेंट फिक्स है, ठीक है। या तो सिक्स ईयर का टेन्योर होगा मैक्सिमम, या फिर सिक्सटी फाइव जैसे ही वो अटेंड करते हैं, मान लीजिए उनका सिक्सटी में हुआ है तो उनका जो है सिक्सटी फाइव में रिटायरमेंट हो जाएगा। जितना भी है, अगर उनका देर से हुआ है तो सिक्सटी फाइव में उनका रिटायरमेंट हो जाएगा। लेकिन टेन्योर याद रखना सिक्स ईयर का टेन्योर होता है, उससे ज़्यादा वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं रह सकता। अगर चालीस साल में हुआ तो फोर्टी सिक्स में उनको रिटायरमेंट लेना पड़ेगा। ये बेसिकली उनका टेन्योर होता है। National War Museum is located in, तो म्यूजियम के बारे में भी काफ़ी सारे सवाल बनते हैं रेलवे में, तो नेशनल वार म्यूजियम जो है ये न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। C R seven is the name of which footballer, तो यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स को तो इसका आंसर बिल्कुल पता है जो फुटबॉल देखते हैं, या फिर नहीं भी देखते हैं तो आपको पता ही होगा, क्योंकि फेमस जो है यहाँ पे फुटबॉलर है क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है ये फेमस फुटबॉलर है, इनका जो है निक नेम है सी आर सेवन। लेकिन कुछ कुछ स्टूडेंट्स हैं, कुछ गर्ल्स ऐसे हैं जो कि फुटबॉल का फैन नहीं है, तो उनको ये पता नहीं होता, तो यहाँ पे बिल्कुल ध्यान ये रखना है। प्रार्थना समाज वाज फाउंडेड बाय, तो प्रार्थना समाज जो है किनके द्वारा ये स्थापित किया गया था, किनके द्वारा ये बनाया गया था, तो ये जो है ददोबा पंदुरंग के द्वारा जो है ये प्रार्थना समाज जो है it was founded by Dadoba Pandurang. Length of golden quadrilateral, तो पूरा लेंथ आपसे पूछा जाता है। ये क्वेश्चन देखिए थोड़ा सा आपको टफ लग सकता है कि लेंथ पूछा जा रहा है पूरा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल का। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल वो है जो कि वो हाईवेज हैं जो कि चारों जो है हमारे मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ को जोड़ते हैं। दिल्ली हो गया आपका, अगर नॉर्थ में देखें दिल्ली, वेस्ट में देखें तो यहाँ पे मुंबई है, साउथ में देखें तो चेन्नई है, और ईस्ट में देखें तो कोलकाता। तो ये जो है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल इसे कहा जाता है। ये जो है हाईवेज जो है इन्हें ज्वाइन करते हैं, चारों मेट्रो सिटीज़ को ये ज्वाइन करते हैं। तो इसका जो कंप्लीट लेंथ है ये है five eight four six kilometre, बिल्कुल ध्यान रखना है। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में कभी कभी ये भी पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा सिटी नहीं आता है, तो एक बार जरूर ध्यान रख लेना। ये चार जो है मेट्रो सिटी श्योर कनेक्ट किए गए हैं। नागरहोल नेशनल पार्क जो है ये कौन से स्टेट में जो है ये प्रेजेंट है, तो ये कर्नाटका में प्रेजेंट है। ये भी इंपॉर्टेंट है, wild life sanctuary and national park, तो इससे भी आप जरूर ध्यान रखना। लिंगराज टेम्पल जो है किनके द्वारा बनाया गया था, कहाँ पे है लिंगराज टेम्पल, ये भुवनेश्वर में है। ये बनाया गया था किंग जाजती केसरी के द्वारा जो है ये बनाया गया था। नॉर्मन बोरलॉग अवार्ड जो है ये कौन से फील्ड में दिया जाता है, तो नॉर्मन बोरलॉग अवार्ड जो है ये एग्रीकल्चर के फील्ड में दिया जाता है, ये ध्यान रखना। नॉर्मन बोरलॉग अवार्ड इंपॉर्टेंट है, कौन से फील्ड में दिया जाता है, तो ये एग्रीकल्चर के फील्ड में दिया जाता है। इस तरह अलग अलग और भी अवार्ड्स हैं। इन पुलित्जर प्राइज जो है ये जो है कौन से यूनिवर्सिटी के द्वारा दिया जाता है, ये भी क्वेश्चन बन चुका है, उसे हमने पार्ट वन में डिस्कस किया। पार्ट वन में भी बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हमने क्वेश्चन डिस्कस किया है। अगर आपने नहीं देखा तो उनको जरूर देख लेना, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और एक इंपॉर्टेंट बात बता दें, हमारा जो सेकंड चैनल है उसे भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वहाँ पे Static GK चलने वाला है। Static GK का लगातार जो है सीरीज आएगा फॉर Railway Group D. और इस चैनल में जो है ये Static GK का लास्ट वीडियो है, इसके बाद जो है इसके बाद हम जनरल साइंस का वीडियोस लगातार इस चैनल में जो है हम अपलोड करेंगे। तो नया चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अगर Static GK देखना है। रेलवे में एनटीपीसी में काफ़ी सारे Static GK हमने लाया था, पूरा सीरीज बनाया था, उसी तरह का सीरीज हम ग्रुप डी के लिए भी बनाने वाले हैं। और इस चैनल में जनरल साइंस लगातार जो है चलने वाला है, तो दोनों ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हम भी अपने गोल तक पहुँच सके, आप भी अपने गोल तक पहुँच सके, आपको भी जॉब मिले और साथ में हम भी वन मिलियन सब्सक्राइबर हिट करें और दोनों जो है हम एक साथ सेलिब्रेट करें। तो ये जरूर कर लेना, भूलना मत, सब्सक्राइब करना है आपको इस चैनल को। Quit India movement started from which place, कौन से प्लेस से स्टार्ट हुआ था, इंपॉर्टेंट मूवमेंट से आपको देखना है कहाँ से स्टार्ट हुआ था। ये क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं, पार्ट वन में भी डिस्कस किया था। तो क्विट इंडिया मूवमेंट अगर हम बेसिकली देखें तो ये बॉम्बे से स्टार्ट हुआ था। ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट जो है ये कौन से कंट्री में लोकेटेड है, डेजर्ट बहुत ज़्यादा पूछा गया है। अगर हम देखें ये एनटीपीसी का एग्जाम से लिया गया है, तो डेजर्ट जो है बहुत ज़्यादा पूछा गया था एनटीपीसी के एग्जाम में, तो ये ऑस्ट्रेलिया में जो है ये प्रेजेंट है। कुछ डेजर्ट पूछे गए थे और एक डेजर्ट है टकला मकान डेजर्ट, ऐसा कुछ नाम है जो कि चाइना में लोकेटेड है, ये भी पूछा गया था, उसे हमने पार्ट वन में डिस्कस किया था। Madam, madam Curie was awarded Nobel prize for her work, तो किस वजह से जो है उन्हें दिया गया था, तो मैडम क्यूरी और इनके जो हस्बैंड थे इन्होंने जो है रेडियम जो है रेडियम को इन्होंने डिस्कवर किया था और जो है study of, in study into spontaneous radiation and radioactivity. तो यहाँ पे देखिए एक बात ये ध्यान रखना कि मैडम क्यूरी को दो बार नोबेल प्राइज दिया गया था, एक बार फिजिक्स के लिए स्टडी इनटू स्पॉन्टेनियस रेडिएशन इसके वजह से, और एक बार रेडियो एक्टिविटी की वजह से। तो एक बार फिजिक्स के लिए दिया गया था, एक बार केमिस्ट्री की वजह से इन्हें दिया गया था। Geological survey of India is located in, तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ पे लोकेटेड है, ये कोलकाता में लोकेटेड है। Banking reform is related to which committee, तो बैंकिंग रिफॉर्म जो है कौन से कमेटी से रिलेटेड है, तो ये जो है नरसिम्हन टू कमेटी से ये रिलेटेड है। Dumhal is a dance perform in, तो ये जम्मू एंड कश्मीर का जो है ये डांस है, ये ध्यान रखना। इंपॉर्टेंट फोल्क डांस से क्वेश्चन काफी सारे भी बने थे, फ्रेम किए गए थे। वर्ल्ड हिंदी डे जो है कब सेलिब्रेट किया जाता है, ये टेंथ जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है हर साल world Hindi day. I R D A I का फुल फॉर्म पूछा गया था, देखिए फुल फॉर्म भी काफ़ी सारे आए थे अभी जो एग्जाम हुआ था रिसेंटली एनटीपीसी का, तो ग्रुप डी में भी बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वहाँ पे अभी आपको देखने मिले। तो फुल फॉर्म बिल्कुल आपको ये ध्यान रखना है, insurance regulatory and development authority of India जो है इसका फुल फॉर्म है। Chesla club is related to which game, तो जो फुटबॉल का फैन है ऑब्वियसली उनको ये पता ही होगा कि चेसला क्लब जो है ये कौन से जो है गेम से रिलेटेड है। तो चेसला एक फेमस जो है यहाँ पे ये जो है क्लब है, रियल मैड्रिड हो गया, चेसला हो गया, उसके बाद और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पे क्लब है उनको यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे डिस्कस नहीं करते हैं।
तो ये जो है ये फुटबॉल से जो है ये रिलेटेड है, लेकिन देख लेना जरूर, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बार्सिलोना हो गया, फिर रियल मैड्रिड हो गया, चेस्ला हो गया, और भी हैं उसके बाद, ये सब बिल्कुल देख सकते हैं। When did Bangladesh got independence, क्योंकि नेबरिंग कंट्री है, क्वेश्चन जरूर बनेगा। बांग्लादेश कौन से ईयर में इंडिपेंडेंस इन्हें मिला था? 50 साल जो है हाल ही में पूरा हुआ है। करंट अफेयर में हमने कवर अप भी इसे किया था। तो 26 मार्च 1971 में जो है इन्हें इंडिपेंडेंस मिला था। Total UNESCO heritage site in India, तो टोटल कितनी यूनेस्को हेरिटेज साइट है? तो इसमें जो है टोटल 38 यूनेस्को हेरिटेज साइट हैं, ठीक है। इंडिया में कितने हेरिटेज साइट हैं? 38 जो है यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इंडिया में। अब क्वेश्चन इतना आसान भी कभी-कभी नहीं पूछा जाता है, कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया जाता है इंडिया में कितने जो है कल्चरल हेरिटेज है यूनेस्को के, तो ये आपको ध्यान रखना है कितने कल्चरल हेरिटेज है। टोटल 30 कल्चरल हेरिटेज है। नेचुरल हेरिटेज कितने हैं? 7 है। मिक्स्ड कितना है? मिक्स, मिक्स्ड हेरिटेज साइट कितना है? ये 1 है। तो ये सब ध्यान रखना है आपको, ये भी जो है हमने कवर अप किया है। तहकीक हिंद जो है ये बुक किनके द्वारा लिखा गया था, कौन से फॉरेन ट्रैवलर के द्वारा लिखा गया था? तो ये जो है अल बिरूनी के द्वारा ये लिखा गया था। बुक्स एंड ऑथर से भी काफी सारे सवाल बने हैं। Highest peak of Andaman Nicobar island काफी बार रिपीट हुआ है, कौन से एग्जाम में नहीं पूछा गया? एसएससी में पूछा गया है, रेलवे में कई बार पूछा गया है, 2018 में पूछा गया, 2019 में भी कुछ एग्जाम हुए तो वहाँ भी पूछा गया, 2020 में तो एग्जाम नहीं हुए, एंड की तरफ कुछ हुए थे तो वहाँ पे भी पूछा गया था। तो सैडल पीक जो है ये हाईएस्ट पीक है। Swaraj party was formed by, तो स्वराज पार्टी ये जो है it was formed by Motilal Nehru and C R Das, इन दोनों ने जो है ये स्वराज पार्टी बनाया था। Election commissioner is appointed by, तो इलेक्शन कमिश्नर जो है किनके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है इनके द्वारा अपॉइंट किया जाता है। ये अपॉइंट करते हैं इलेक्शन कमिश्नर को, और साथ में ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी अपॉइंट करते हैं। Sajda and Paibo was introduce by, तो ये सजदा एंड पाइबो जो है ये जो है किनके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? ये बलवान के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। बल ये बेसिकली क्या है कि किंग के पास आपको झुकना है और जो है उनका शायद कदम को चूमना है, ऐसा कुछ एक जो है यहाँ पे ये लाया गया था बलवान के द्वारा, बलबन के द्वारा जो है ये लाया गया था। तो सजदा एंड पाइबो जो पाइबोस जो है इंट्रोड्यूस किया गया था बलबन के द्वारा। Who was the first Sikh guru? Sikh guru first Sikh guru कौन थे? तो गुरु नानक जी जो थे ये फर्स्ट सिख गुरु थे। भग-, भगवत गीता वाज रिटन बाय, तो भगवत गीता किनके द्वारा लिखा गया था? तो ये जो है व्यास जी के द्वारा ये लिखा गया था। How long does it take sunlight to reach earth, काफी बार क्वेश्चन बना है ये, साइंस में भी क्वेश्चन बहुत बार बनता है। तो ये जो क्वेश्चन का सही जवाब है ये है 8 मिनट्स एंड 20 सेकेंड्स, ये टोटल जो है टाइम ले जो है it is taken for the sunlight to reach earth. तो बेसिकली यहाँ पे 8 मिनट्स एंड 20 सेकेंड्स जो है लगता है सनलाइट को अर्थ तक पहुँचने के लिए।
Research station of India in Antarctica is named as, तो यहाँ पे ध्यान रखना, बहुत सारे यहाँ पे स्टूडेंट है गलती करते हैं, उनको सिर्फ एक ही रिसर्च स्टेशन का नाम पता है, वो है दक्षिण गंगोत्री। याद रखना यहाँ पे इंडिया का तीन रिसर्च सेंटर है अंटार्कटिका में, ठीक है, और जिनका नाम है दक्षिण गंगोत्री सबसे पहले बनाया गया था, मैत्री उसके बाद बनाया गया था, और लास्ट जो है रिसेंट जो है ये है भारती। तो सबसे लास्ट रिसर्च सेंटर कौन सा बनाया गया था ये भी पूछा जा सकता है, फर्स्ट कौन सा है ये पूछा जा सकता है, या ऑप्शन में ये दोनों ऑप्शन हो ही नहीं, इनमें से कौन सा जो है रिसर्च स्टेशन है, तो मैत्री भी ध्यान रखना, ये भी एक रिसर्च स्टेशन है इंडिया का। First earth hour was held in, तो अर्थ आवर जो है ये पहले, सबसे पहले अर्थ आवर समिट जो है ये ऑस्ट्रेलिया में हुआ था 2007 में। इसमें क्या है बेसिकली कि इसमें ये डिसाइड किया गया था कि जितने भी अलग अलग कंट्री के जो सिटीजन्स हैं वो एक घंटा के लिए जो है अपना घर के सारे लाइट फैन बंद करेंगे, ताकि जो है यहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग के रिलेटेड जो इशूज हैं इनसे थोड़ा सा जो है निपटा जा सके। तो ये जो सिडनी में हुआ था 2007 में ये हुआ था। सुएज कैनाल जो है ये कौन से कंट्री में जो है ये प्रेजेंट है, ये भी क्वेश्चन बनता है। साथ में कब खुला था ये तो क्वेश्चन बनेगा ही। तो 1869 को जो है ये खुला था सुएज कैनाल। सुएज कैनाल कौन से कंट्री में है, तो ये जो है इजिप्ट में है। नरोरा न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है कौन से जो है which country नहीं which state होगा यहाँ पे, कौन से इंडियन स्टेट में है, तो ये जो है उत्तर प्रदेश में प्रेजेंट है। Sardar title to Vallabh Bhai Patel was given by, तो ये किनके द्वारा दिया गया था, तो ये महात्मा गांधी जी के द्वारा जो है ये दिया गया था। Which sector is the largest contributor to GDP, तो यहाँ पे टर्सरी सेक्टर या इसे सर्विस सेक्टर भी कहा जाता है, it is the largest contributor to GDP. Which is surface to air missile of India, तो इसके ऊपर हमने वीडियो बना दिया है, जितने भी मिसाइल्स हैं air to air missile, surface to air missile, surface to surface missile, video बना दिया गया है। तो ऑप्शन आपको देखना है, तो यहाँ पे जो है आकाश मिसाइल जो है it is surface to air missile. Which animal is the symbol of W W F world wild life fund, तो अगर वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के रिलेटेड तो क्वेश्चन बनता भी है बहुत सारा। तो यहाँ पे जायंट पैंडा जो है यहाँ पे इसका ये जो है इसके जो लोगो है ना उसमें जायंट पैंडा जो है ये रहता है, तो ये बेसिकली इसका सिंबल है। Which is the newest high court in India, सबसे नया हाई कोर्ट कौन सा बनाया गया, तो आंध्र प्रदेश का जो हाई कोर्ट है ये बनाया गया 2019 में बनाया गया है। Mamallapuram dance festival is held every year in which state, तो ये कौन से स्टेट में होता है मामलापुरम डांस फेस्टिवल, तो ये तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है हर साल। Chinaman term is related to which game, तो चाइना मैन टर्म जो है ये कौन से गेम से रिलेटेड है, तो जो क्रिकेट के फैन है उन्हें तो पता ही है ये क्रिकेट से जो है रिलेटेड है। First Indian product to get geographical indication tag, तो जीआई टैग पाने वाला पहला कौन सा प्रोडक्ट था, ये था दार्जिलिंग टी जो था ये पहला प्रोडक्ट था। अकबर टॉम जो है किनके द्वारा बनाया गया था, तो ये जहांगीर के द्वारा बनाया गया था, Akbar red fort in Agra. तो ये जो है रेड फोर्ट आगरा, आगरा में जो है वहाँ पे अकबर टॉम जो है ये प्रेजेंट है और ये जो है जहांगीर के द्वारा बनाया गया था। हालांकि अकबर टॉम को अकबर रेड फोर्ट भी कहा जाता है।
Alexander and Porus fought on the river of, तो यहाँ पे कौन से जो है नदी के किनारे ये लड़ाई हुआ था? तो अलेक्जेंडर जो है ये ये इंडिया जो है आए हुए थे। कभी कभी क्वेश्चन बनता है जिसका सही जवाब आप कमेंट बॉक्स में देना, कौन से रूट से आए थे, ठीक है, कौन से पास के थ्रू ये जो है होते हुए आए थे अलेक्जेंडर। और यहाँ पे जो है अलेक्जेंडर पोरस के बीच में भी लड़ाई होता है, बैटल ऑफ हडपेस इसे कहा गया है। अलेक्जेंडर के जो ग्रीक जो बुक्स हैं उनमें ये कहा गया है। और ये जो है झेलम नदी के किनारे जो है ये बैटल हुआ था। Tanjore art is related to which dynasty? तो देखिए यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तंजोर बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ पे एक फेमस टेम्पल भी है। अगर आपका सही जवाब इसका पता है कि तंजोर में कौन सा फेमस टेम्पल है, इसका सही जवाब आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बता सकते हैं अगर आपको पता है तो। तो तंजोर आर्ट जो है ये कौन से डायनेस्टी से रिलेटेड है? ये जो है ये चोला डायनेस्टी से रिलेटेड है। Which state has the highest number of tiger? तो सबसे ज़्यादा टाइगर्स जो है ये कौन से स्टेट में है? ये मध्य प्रदेश में प्रेजेंट है। इसे टाइगर स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। Parliament of Norway is called, तो नॉर्वे के पार्लियामेंट को सॉर्टिंग के नाम से जाना जाता है। जितने भी इंपॉर्टेंट पार्लियामेंट्स हैं अलग अलग कंट्री में, उनका क्या क्या नाम है ये हमने कवर अप कर दिया है। Static Gk प्लेलिस्ट में ये सारे आपको मिल जाएंगे। अगर Static Gk प्लेलिस्ट नहीं देखना है तो थोड़ा सा वीडियो को देखिए, हम और एक चीज़ जो है यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं दो क्वेश्चन के बाद। Founder of Natal Indian Congress, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, इतना हड़बड़ी में रहते हैं, नटाल इंडियन कांग्रेस लिखा है और उनको ये लगता है कि नेशनल इंडियन कांग्रेस है। तो ध्यान रखना, नेशनल इंडियन कांग्रेस और नटाल इंडियन कांग्रेस दोनों डिफरेंट है। नटाल इंडियन कांग्रेस जो है ये महात्मा गांधी के द्वारा ये जो है बनाया गया था। किस लिए, कहाँ पे बनाया गया था, कभी कभी पूछा जाता है कौन से कंट्री में सेटअप किया गया था। साउथ अफ्रीका में सेटअप किया गया था। जो इंडियन के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता था साउथ अफ्रीका में, उसके वजह से जो है महात्मा गांधी जी ने ये जो है बनाया था, नेटल इंडियन कांग्रेस जो है बनाया था, ताकि डिस्क्रिमिनेशन ना हो इंडियन के साथ साउथ अफ्रीका में। First women to be appointed full time defence minister of India, तो इसका सही जवाब है यह है निर्मला सीतारमन। तो निर्मला सीतारमन जी जो है, she was the first defence minister, first full time. अगर हम देखें, ऐसे तो पहले बन चुके हैं, इंदिरा गांधी शायद बन चुकी है, कंफर्म नहीं है, एक बार जरूर देख लेना, कोई पहले बन चुका है लेकिन इससे पहले, लेकिन पहले फुल टाइम अगर हम डिफेंस मिनिस्टर देखें तो निर्मला सीतारमन जी जो है ये पहले फुल टाइम डिफेंस मिनिस्टर बनी है। अब इंपॉर्टेंट एक बात आपको बता दें कि रिसेंटली हमने Static Gk 95 टॉपिक्स के ऊपर Booklet बनाया है, 90 प्लस टॉपिक्स के ऊपर Booklet बनाया है, ये सारे टॉपिक्स भी बनाया है, देख लेना। यहाँ पे आप वीडियो को थोड़ा पॉज करके भी देख सकते हैं। ये सारे टॉपिक्स के ऊपर हमने जो है ये बना दिया है। ये वीडियो नहीं है, सॉरी, ये Booklet है, ये ध्यान रखना, ये Booklet है। इस Booklet को आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। लेकिन यहाँ पे आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करना पड़ेगा इस Booklet को लेने के लिए। बहुत अच्छा से चीज़ों को अरेंज किया गया है, हमने बहुत अच्छे से अरेंज किया है। और किसी भी बुक में आप अगर कोई भी मार्केट से बुक लें, ये सारे टॉपिक नहीं कवर अप किया गया है। इतने सालों से, जो पाँच सालों से हम पढ़ा रहे हैं, उसके बाद जो है उनके रिसर्च से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी हिसाब से हमने फ्रेम किया है। तो ये Booklet को बिल्कुल आप ले सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। लिंक में जाना है, अपना नाम, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी भरना है। जैसे ही आप नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करते हैं उसके बाद अपना मेल आईडी खोल के इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत किया गया है ताकि कोई भी टॉपिक आपसे मिस ना हो। Railway Group D वाले स्टूडेंट्स जो हैं ये जरूर लेना, हालांकि सारे एग्जाम्स में ये बेनिफिशियल होने वाला है, कोई भी एग्जाम आप दें।
रेलवे का कोई एग्जाम दे, एसएससी का कोई एग्जाम दे, पुलिस का कोई स्टेट लेवल का एग्जाम दे, डिफेंस का एग्जाम दे, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जो इंडिया में कंडक्ट किया जाता है उसके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये Booklet हमने बनाया है, ये डिजिटल Booklet है जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करके। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, इसमें आपका सारा ही कवर हो जाएगा, बेकार इधर उधर आपको जाने का जरूरत नहीं है। अगर ये देखिए, ये सब मटेरियल जो है फ्री में भी आपको मिल सकता है, अवेलेबल है इंटरनेट में, लेकिन आपका टाइम बचाने के लिए ये किया गया है। यहाँ पे लगभग लगभग 95 टॉपिक्स हमने कवर अप किया है, 96 आपको दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे जो फिफ्टींथ नंबर है और एटी फिफ्थ नंबर जो है ये थोड़ा सा जो है यहाँ पे गलती से रिपीट हो गया है, इसी वजह से जो है हम ये जो है कह रहे हैं कि यहाँ पे 95 हमने टॉपिक कवर अप किया है। तो इस जो है Booklet को ले सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करके आप इस Booklet को ले सकते हैं। जैसे आप पे करते हैं अपना मेल आईडी खोलना और वहाँ से इस फाइल को डाउनलोड कर लेना। और साथ में रिसेंटली हमने Current Affairs 2020 एंड 2021 का भी Booklet लॉन्च किया है, 2020 का पूरा और 2021 का लास्ट सिक्स मंथ यानी कि जनवरी से लेके जून 2021 का ये Booklet हमने लॉन्च किया है। Booklet जो है ये सेवेंटी रुपीज़ में लॉन्च किया है। अगर आपको डिटेल में जानना है इन, इनके बारे में तो इनके रिलेटेड वीडियोस देख लेना, इसका वीडियो और इस चैनल का जो इस जो है Booklet का वीडियो जो है ये हम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, यहाँ पे डिटेल में भी आप जान सकते हैं या फिर डायरेक्टली भी आप ले सकते हैं लिंक में जाके वहाँ पे अपना नाम, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी भर के वहाँ पे पे करने के बाद जो है इन बुकलेट्स को ले सकते हैं, जो कि बहुत मददगार होने वाला है आपका Railway Group D एग्जाम्स के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, फाइनली और सारी जो इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पे उनको डिस्कस करते हैं। Tipu Sultan was the ruler of, तो ये जो है किंगडम ऑफ मैसूर जो है इसके ये रूलर थे। फर्स्ट टॉकी फिल्म जो है इंडिया कौन सा था, ये था आलम आरा। साइलेंट मूवी पहला कौन सा था कमेंट बॉक्स में आप हमें बताना, बहुत बार हमने डिस्कस किया है। तो आपका अब जो है ये बनता है कि आप इतना ज़्यादा अगर हमने मेहनत करा है, इतना सारे वीडियोस आपके लिए बनाए हैं, तो पहला साइलेंट मूवी कौन सा था यह जरूर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना। फीफा 2026 जो है कौन से कंट्री के द्वारा होस्ट किया जाएगा, तो ये जो है कनाडा, मैक्सिको और यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा ये होस्ट किया जाएगा। Tenure of comptroller and auditor general of India, तो comptroller and auditor general of India जो है इनका टेन्योर कितना का होता है, तो इनका सिक्स ईयर का टेन्योर होता है या फिर sixty five years, whichever is earlier, जो पहले होगा वो जो है उसमें उनका रिटायरमेंट हो जाता है। Which state is called land of rolling mountains, तो मिजोरम जो है इसे कहा जाता है लैंड ऑफ रोलिंग माउंटेन्स। ध्यान रखना ये क्वेश्चन बार बार बना है अलग अलग एग्जाम में। कामरूप और Kamta is the old name of which state, तो ये जो है आसाम का जो है ये पुराना नाम है कामरूप और कामता जो है ये पहले आसाम को जाना जाता था इस नाम से, तो ये जो है ये आसाम का पुराना नाम है। ये सवाल बना था हाल ही में, शायद ये बना था, ये रेलवे के एग्जाम में बना था। फाउंडर ऑफ हिमाचल प्रदेश, तो किन्हें कहा जाता है, यशवंत सिंह परमार जो है पहले सीएम भी यही बने थे हिमाचल प्रदेश का, तो इन्हें कहा जाता है founder of Himachal Pradesh. Which place is named mount of dead, तो मोहनजोदारो को कहा जाता है mount of dead.
Mission Indradhanush started from which state? तो मिशन इंद्रधनुष जो है ये कहाँ से स्टार्ट किया गया था? अच्छा, मिशन इंद्रधनुष के अंदर क्या होगा, किस लिए लॉन्च किया गया था, नहीं नहीं किन के लिए लॉन्च किया गया था, कौन से सेक्टर से रिलेटेड है ये आप बता सकते हैं। हेल्थ केयर सेक्टर से रिलेटेड है, फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड है, एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड है। अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है उसका सही जवाब जरूर देने की कोशिश करना। इसलिए हम सारी चीज़ यहाँ पे बता आपको नहीं देते हैं क्योंकि आप भी थोड़ा सा मेहनत करें तभी आपका नॉलेज बढ़ेगा। मिशन इंद्रधनुष बहुत आसान है, ठीक है, बार बार पूछा जाता है कौन से स्टेट से स्टार्ट किया गया था, इसका सही जवाब आपको बताना है। कौन से स्टेट से स्टार्ट किया गया था, ये उत्तर प्रदेश। कौन से फील्ड से रिलेटेड है, हेल्थ केयर सेक्टर से रिलेटेड है, एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड है, फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड है या इकोनॉमिक सेक्टर से रिलेटेड है, ये बिल्कुल आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। Space application centre SSC is located in, तो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर जो इसरो का है ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये अहमदाबाद में लोकेटेड है। Dhamek Stupa is located at which of the following places? Dhamek Stupa जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये सारनाथ में लोकेटेड है और ये किनके द्वारा बनाया गया था, एम्परर अशोका के द्वारा जो है ये बनाया गया था। ये भी पूछा जा सकता है किनके द्वारा बनाया गया है धामेक स्तूपा, तो ये बनाया गया है एम्परर अशोका के द्वारा। Vijaya bank and Dena bank were merged with, तो ये कौन से बैंक के साथ मर्ज हो चुके हैं, तो बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ ये जो है ये मर्ज हो चुके हैं, Vijaya bank and Dena bank. Kabir Das was born in, तो इस तरह के सवाल बहुत बार बनता है अलग अलग जो इस दौरान में जो भी रिलीजियस इस तरह के लीडर्स थे उस समय, जो भी रिलीजियस चीज़ें थी उस समय कौन जो है इन्हें लीड कर रहा था, यहाँ से सवाल जरूर बनता है, तो ध्यान रखना। कबीर दास जो है इनका जन्म कहाँ पे हुआ था, इनका जन्म हुआ था वाराणसी में। मार्क्षा काटिका जो ये बुक जो है ये किनके द्वारा लिखा गया है, ये रिपीट हुआ है, हालांकि रेलवे के एग्जाम में रिपीट हुआ है, दो बार ये रिपीट हो चुका है। ये सद्रुका के द्वारा जो है लिखा गया है। तो जो हमने अभी Booklet के बारे में आपको बताया, जहाँ पे हमने 95 प्लस टॉपिक जो सॉरी 95 टॉपिक्स हमने कवर किया, 90 प्लस टॉपिक कवर अप किया है, तो वहाँ पे बुक्स एंड ऑथर्स के सेक्शन में ये सब कवर अप किया गया है, बिल्कुल देख लेना, यहाँ से सवाल जरूर देखने मिल सकता है। Which Indian state has the highest number of international airport in India? तो केरला में जो है ये highest number of international airports है इंडिया में अगर हम देखें तो। The outermost layer of sun is called, outermost sun के जितने भी लेयर्स हैं जरूर देख के जाना, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो outermost layer of sun जो है इसे कहा जाता है कोरोना जो है इसे कहा जाता है। Kakori conspiracy is related to, तो काकोरी कंस्पिरेसी जो है किससे रिलेटेड है, ये ट्रेन रॉबरी से जो है ये रिलेटेड है। तो ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन भी तीन चार बार रिपीट हुआ है, अलग अलग बार एनटीपीसी के ही अलग अलग शिफ्ट में रिपीट हुआ है। काकोरी जो कांड हुआ था ये जो है किससे रिलेटेड है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन जरूर ये भी ध्यान रखना कि काकोरी कॉन्स्पिरेसी में कौन कौन से लोग थे, पूछा जाता है इनमें से कौन से जो है लोग रिलेटेड नहीं है फ्रॉम काकोरी कॉन्स्पिरेसी। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना, जो इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं उनका भी नाम यहाँ पे जरूर याद रखना, यहाँ से सवाल जो है बनता है। काफ़ी बार हमने डिस्कस कर चुका है हम इस चीज़ को, और जो है यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं। फिलहाल आप जो है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि इंपॉर्टेंट लीडर्स कौन थे काकोरी कॉन्स्पिरेसी का। Symbol of Indian rupee was design by, तो इंडियन रूपी का जो सिंबल है ये किनके द्वारा डिजाइन किया गया था, तो ये जो है उदय कुमार जो है इनके द्वारा डिजाइन किया गया था।
Longest serving prime minister of India, तो जवाहरलाल नेहरू जो है he is the longest serving prime minister of India. Rabindranath Tagore got Nobel prize in which year, तो कौन से साल में जो है इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया था? 1913 में इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया था। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का जो है ये हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका जो हेडक्वार्टर है ये न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। हाईएस्ट पीक ऑफ हिंदकुश, तो हिंदकुश का हाईएस्ट पीक कौन सा है? नौ साग जो है इसका हाईएस्ट पीक है। Highest peak of different mountains cover up कर दिया गया Static Gk के Booklet में। जितने भी यहाँ पे टॉपिक हैं सारे टॉपिक तो कवर अप हैं और बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा टॉपिक भी आपको मिलेंगे जहाँ से आप पढ़ के जाएंगे तो आपको जो है कोई दिक्कत नहीं होने वाला। इसीलिए हम बार बार रिकमेंड करते हैं Static GK का जो Booklet हमने रिसेंटली लॉन्च किया है उसे जरूर ले लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जैसे आप अपना नाम, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी भरने के बाद पे करते हैं नाइन्टी नाइन रुपीज़, उसके बाद जो है आप अपने ईमेल आईडी में जाकर इस फाइल को जरूर डाउनलोड कर लेना और आप जो है पूरा यहाँ पे Static GK अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। लगभग लगभग सारे चीज़ यहाँ पे कवर अप किया गया है, इतने सारे टॉपिक्स आपको कहीं नहीं मिलने वाला है, ठीक है। बहुत ज़्यादा रिसर्च करके हमने इसे बनाया। साथ में आप करंट अफेयर भी ले सकते हैं, करंट अफेयर भी आपका साथ साथ में प्रिपेयर होता रहेगा। The first Indian newspaper to offer online edition, तो पहला इंडियन न्यूज़पेपर जो कि अपना ऑनलाइन एडिशन जो है इन्होंने लॉन्च किया था ये था द हिंदू। इन, इस न्यूज़पेपर ने अपना ऑनलाइन एडिशन लॉन्च किया था। नेपियर म्यूजियम जो है कहाँ पे लोकेटेड है, इंपॉर्टेंट म्यूजियम बहुत ज़्यादा, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बार बार पूछा गया है ये भी क्वेश्चन। तो ये जो है तिरुवनंतपुरम में ये लोकेटेड है जो कि केरला में प्रेजेंट है। Which state in India has highest road density, तो हाईएस्ट रोड डेंसिटी जो है कौन से स्टेट में है, ये है केरला में। तुगलक जो है ये प्ले किनके द्वारा लिखा गया है, ये भी काइंड ऑफ प्ले है जो है ये लिखा गया है, तो ये जो है गिरीश कर्नाड के द्वारा लिखा गया है, फ्रॉम इन कन्नड़ा लैंग्वेज में ये लिखा गया। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, तुगलक प्ले जो है किनके द्वारा लिखा गया है, तो ये जो है गिरीश कर्नाड के द्वारा लिखा गया है, कन्नड़ा लैंग्वेज में ये लिखा गया है। तो बुक्स एंड ऑथर्स से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं। Name of country Pakistan was coined by, तो ये जो है किनके द्वारा ये नाम दिया गया था, चौधरी रहमत अली के द्वारा जो है ये दिया गया था। थोड़ा स्क्रीन को क्लियर कर देते हैं ताकि आपको क्लियरली दिखे। तो चौधरी रहमत अली जो है इनके द्वारा ये नाम दिया गया था पाकिस्तान, 1933 में ये नाम दिया गया था। Second person to land on moon, अब फर्स्ट पर्सन तो पूछा नहीं जाएगा, बहुत आसान हो जाएगा, स्टैंडर्ड सिक्स का ये क्वेश्चन है। तो सेकंड पर्सन थे बज एल्ड्रिन जो थे, ये सेकंड पर्सन थे to land on moon. Where is the headquarter of C S I R NEERI, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है ये जो है नागपुर में इसका हेडक्वार्टर है। अलग अलग रीजनल ऑफिस भी इसके हैं अलग अलग जगह में, जैसे कोलकाता में है, हैदराबाद में इसका रीजनल ऑफिस है, और भी अलग अलग जगह में इसका जो है रीजनल ऑफिस है, न्यू दिल्ली में भी इसका रीजनल ऑफिस है। तो सी एस आर का जो जितने भी सी एस आई आर का जितने भी अलग अलग जो है यहाँ पे रिसर्च लैब है उनका हेडक्वार्टर कहाँ कहाँ है ये जरूर देख लेना, यहाँ से सवाल बन सकते हैं। कुल्लू एंड मनाली जो है are connected by which pass, important passes of India, ये हमने कवर अप किया है Booklet में, ठीक है, तो उसे भी जरूर देख के जाना। तो रोहतांग पास से जो है ये कुल्लू एंड मनाली जो है ये कनेक्ट होते हैं।
New method of warfare Tulughma strategy was started by, तो ये तुलुगमा स्ट्रैटेजी जो है ये किनके द्वारा स्टार्ट किया गया था? ये बाबर के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसमें क्या होता है, जो इनके आर्मी होते हैं उनको छोटे छोटे टुकड़े में डिवाइड कर दिया जाता है। यहाँ पे जब भी ये लड़ने जाता है तो उनको छोटे छोटे टुकड़े में डिवाइड कर दिया जाता है तुलुगमा स्ट्रैटेजी में, और यहाँ पे जो है चांसेस थोड़ा बढ़ जाता है ये जो है वार को जीतने में। तो ये इंट्रोड्यूस किया गया था बाबर के द्वारा। काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है ये कौन से स्टेट में लोकेटेड है? तो काकरापार जो है ये न्यूक्लियर पावर प्लांट गुजरात में लोकेटेड है। The ideals behind the preamble of India constitution were laid down by, तो ideals behind the preamble of India constitution was laid down by Jawaharlal Nehru. ये जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो है बेसिकली ये किया गया था। तो प्रियम्बल को जो है इंट्रोड्यूस करने से पहले ये इसका जो आइडियाज बेसिकली जो लाया गया था ये जवाहरलाल नेहरू जो है इनके द्वारा लाया गया था। The only state where the president rule has never has not been imposed so far, तो दो ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे अभी तक प्रेसिडेंट रूल नहीं लगा है, एक है छत्तीसगढ़, दूसरा है तेलंगाना। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर कर दें और जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछा गया है अभी तक उनको जरूर सही जवाब उनका देने की कोशिश जरूर कीजिए कमेंट बॉक्स में। साथ में नया चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, वहाँ पे अब हम Static Gk का नया सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं Railway Group D के स्टूडेंट्स के लिए। तो नया चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहाँ पे जाकर नया चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। Tenure of जज of international court of justice, तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ये यूनाइटेड नेशन का एक पार्ट है, जो है एक बॉडी है, और ये इसमें जो है टेन्योर कितना लंबा होता है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा यूनिक है लेकिन अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। टेन्योर ऑफ जज of international court of justice, तो आईसीजे का जो जज होते हैं उनका टेन्योर होता है नाइन ईयर, कंपोज्ड ऑफ फिफ्टीन जज। ये भी ध्यान रखना कितना जज का ये मेंबर जो होते हैं, यहाँ पे फिफ्टीन जज टोटल होते हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, और उनका टेन्योर होता है नाइन ईयर्स का। Which railway station has most number of platform in India. अब रेलवे का एग्जाम बन रहा है, एग्जाम में जो है रेलवे रिलेटेड क्वेश्चन ना बने ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये जो है हावड़ा रेलवे स्टेशन है जिसमें सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म है, टोटल जो है 22 शायद यहाँ पे प्लेटफॉर्म है। The great bath of Mohenjodaro is in which shape, तो कौन से शेप में यहाँ पे पूछा गया है। तो ऑब्वियसली अगर आपने बुक में थोड़ा भी पढ़ा होगा, थोड़ा भी इमेज दिखा होगा, तो इसमें आपको पता ही है कि ये जो है वो जो जो द ग्रेट बाथ है ये जो है रेक्टेंगुलर शेप में है। Height of Allahabad pillar inscription of Samudragupta, तो क्वेश्चन देखिए यहाँ पे ये थोड़ा टफ टफ क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, कभी कभी इन डेप्थ भी क्वेश्चन पूछ लिया गया है। तो इलाहाबाद पिलर जो है इंस्क्रिप्शन ऑफ समुद्रगुप्ता, इसका हाइट कितना है, सोचिए ये थोड़ा टफ लेवल ऑफ क्वेश्चन भी मैं ये कंसिडर किया जा सकता है, यूपीएससी लेवल का ये क्वेश्चन में से कंसिडर किया जा सकता है। तो ये जो है थर्टी फाइव फीट जो है इसका हाइट है। The policy of paramountcy was introduced by, तो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग के द्वारा जो है ये पॉलिसी लाया गया था। अच्छा, पॉलिसी ऑफ पैरामाउंटेंसी क्या है ये भी आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताना। थोड़ा सा आप भी मेहनत कीजिए, साथ में हम भी मेहनत करेंगे तो बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। अगर सब कुछ हम यहाँ पे आपको बता देंगे तो ये जो है इतना आप फिर मेहनत नहीं करोगे, जिसके वजह से जो है आपको ही प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। तो ये पॉलिसी बेसिकली क्या था, एक बार आप सर्च करोगे इंटरनेट में सब कुछ है, ठीक है। तो पॉलिसी ऑफ पैरामाउंटेसी जो है क्या था कि इसमें क्या क्या चीज़ जो है लाए गए थे वारेन हेस्टिंग के द्वारा, ये हमें कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। अगर पता है तो बता सकते हैं, नहीं पता है तो एक बार जरूर रिसर्च कर लेना ताकि आपको जो है एक्स्ट्रा नॉलेज जरूर मिलता रहे। हेडक्वार्टर ऑफ रेड क्रॉस जो है ये कहाँ पे है, तो ये जो है जेनीवा स्विट्जरलैंड में है। बाकी जितने इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं इसे आप Booklet से देख सकते हैं। वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन अंदर हेडक्वार्टर्स भी हमने कवर किया है, साथ में इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन अंदर हेडक्वार्टर्स भी कवर किया है। वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन जैसे सार्क हो गया, नेटो हो गया, इस तरह के organisation, international organisation W T O, world labour organisation, इस तरह के जो है रेड क्रॉस हो गया, ये सारे को हमने यहाँ पे कवर अप किया। तो ये जरूर देख लेना। और कौन से ये में कौन से जो है ये ऑर्गेनाइजेशन में कितने मेंबर हैं ये भी कवर अप कर दिया गया, इसलिए Booklet जरूर ले लेना, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल है, बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। When was service tax introduce in India? Service tax जो है कब इंट्रोड्यूस किया गया था? 1 जुलाई 1994 में जो है सर्विस टैक्स इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में। Which classical dance is a story play? तो ये जो है क्लासिकल डांस भी हमने कवर अप किया है। तो कथकली जो डांस है ये बेसिकली एक स्टोरी प्ले है। Only person who attended all three round table conference, तो ये है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी जो है इनके द्वारा अटेंड किया गया था। तीनों जो है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ये प्रेजेंट थे। Who is known as Shakespeare of India? तो कालिदास जो है इन्हें शेक्सपियर ऑफ इंडिया कहा जाता है। कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ, कई बार जो है क्वेश्चन अलग अलग एग्जाम में पूछे गए हैं। रेलवे में शायद एक दो बार ये पूछे जा चुके हैं, तो ये ध्यान आपको रखना है। Which endangered animal is the source of world finest, lightest, warmest and most expensive wool? तो चीरू जो है, चीरू जो है ये बेसिकली एंडेंजर्ड एनिमल है करेंटली, लेकिन वर्ल्ड का फाइनेस्ट जो है वूल यहाँ से जो है इस जानवर से जो है मिलता है। Finest, warmest and most expensive wool इस जानवर से जो है मिल सकता है। धौंधर वाटरफॉल जो है ये कहाँ पे प्रेजेंट है? धौंधर वाटरफॉल जो है ये नर्मदा नदी में जो है प्रेजेंट है, नर्मदा रिवर में ये है। तो कौन से नदी जो है ये धौंधर वाटरफॉल में जो नदी है ये है नर्मदा नदी। Young Bengal movement was started by, तो यंग बंगाल मूवमेंट जो है स्टार्ट किया गया था हेनरी लुइस विवियन डेरोजियो के द्वारा स्टार्ट किया गया था। थोड़ा सा ये टफ क्वेश्चन है, लेकिन जो है इनके द्वारा ये स्टार्ट किया गया था। कलिंगा अवार्ड जो है ये किन कौन से ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दिया जाता है ये, और कौन से फील्ड में दिया जाता है ये बिल्कुल आपको देना है, किस लिए दिया जाता है? यूनेस्को के द्वारा जब दिया जाता है, इसका पूरा अवार्ड का नाम है यूनेस्को कलिंगा अवार्ड इसका नाम है, ठीक है। लेकिन ये स्पेसिफिकली कौन से फील्ड में दिया जाता है अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बता सकते हैं। इसके अलावा हमने ऑलरेडी हमने कवर अप कर दिया है हमारे Booklet में अवार्ड्स इन रेस्पेक्टिव फील्ड सारे कवर अप हमने कर दिया, 95 टॉपिक कवर किया गया है, इतना आपको कहीं नहीं मिलने वाला। इसलिए बार बार आपसे कहा जा रहा है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है Static Gk का हमारा Booklet का, वहाँ जाकर जरूर उसे ले लेना। उसके साथ साथ करंट अफेयर भी आप ले सकते हैं, करंट अफेयर Static Gk आपका अच्छा से प्रिपेयर हो जाएगा। बाकी हम जनरल साइंस के वीडियोस तो इस चैनल में लगातार ला रहे हैं, सेकंड चैनल में Static Gk ला रहे हैं, प्रिपरेशन बहुत अच्छा से ये सेक्शन का आपका हो जाएगा। कार्ला केव्स जो है ये किससे रिलेटेड है, कौन से बेसिकली रिलीजन से रिलेटेड है, ये यहाँ पे क्वेश्चन बन रहा है। तो कार्ला केव्स जो है ये कहाँ पे है, यहाँ पे थोड़ा सा इतना ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछते, थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। कार्ला केव्स जो है ये कहाँ पे है, ये महाराष्ट्र में प्रेजेंट है, और ये जो है कौन से रिलीजन से रिलेटेड है, ये बुद्धिज्म से रिलेटेड है।
पटाखा जो है ये कौन सा कंट्री का करेंसी है? ये जो है मकाऊ का करेंसी है। Science without religion is lame and religion without science is blind, किनके द्वारा ये कहा गया है? तो इंपॉर्टेंट स्लोगन्स भी देख लेना या इंपॉर्टेंट जो बात कहा गया है इनके द्वारा ये भी पूछा जाता है, तो ये भी हमने कवर अप कर दिया है हमने अपने Booklet में, तो ये भी जरूर देख लेना। तो अल्बर्ट आइंस्टाइन जो है इनके द्वारा ये कहा गया था। तो सेकंड पार्ट यहाँ पे खत्म होता है। फर्स्ट पार्ट आपने अगर नहीं देखा है तो उसे भी जरूर देख लेना। साथ में ये Booklet है हमारा, यहाँ पे हमने 95 टॉपिक्स टोटल हमने कवर अप किया है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग railway exams के लिए, इसे मिस मत करना। चाहे आप इसे ना लें, चाहे आप Current Affairs ना लें, खुद से प्रिपेयर करें, लेकिन Static GK मिस मत करना। और से आप Current Affairs भी ले लें तो आपके लिए आसानी होगा। यहाँ पे भी बहुत अच्छा से सेक्शन वाइज हमने सजा के चीज़ों को किया है। इन वीडियोज़ को जरूर देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, इन वीडियोज़ को एक बार देख लेना, फिर आप इन्हें ले सकते हैं। तो यहाँ पे पार्ट टू हम खत्म करते हैं। ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है, पार्ट वन भी आप देख सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। Thank you, all the best.